नमस्कार, कैसे हैं आप? delhi का तीन मूर्ति भवन भारत के प्रधानमंत्री का सरकारी ठिकाना रहा। सालों ये भारत के प्रधानमंत्री का सरकारी ठिकाना रहा, भारत के सत्ता का केंद्र रहा। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू 1964 तक इसी मकान में रहे। ये शानदार कोठी कभी ब्रिटिश कमांडर की कोठी हुआ करती थी। यहीं से ब्रिटिश सत्ता का संचालन होता था। वायसराय भले ही वर्तमान राष्ट्रपति भवन में रहते हों, लेकिन सेना का कमांडर वही सरकार चलाया करता था। लेकिन आजाद भारत में 1948 में यह मकान भारत के प्रथम प्रधानमंत्री का सरकारी ठिकाना हुआ और यह माना जाने लगा कि हमेशा से ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के सरकारी निवास की तरह यह भारत के प्रधानमंत्री का सरकारी निवास होगा। लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू की मौत के बाद जब लाल बहादुर शास्त्री देश के प्रधानमंत्री बने तो उनका बोरिया बिस्तर तीन मूर्ति भवन के बदले कहीं और लगा दिया गया। शास्त्री को इस बात का पता भी नहीं चला और इंदिरा गांधी ने एक चिट्ठी लिखकर लाल बहादुर शास्त्री को आगाह कर दिया कि आपका कद उतना बड़ा नहीं कि आप तीन मूर्ति भवन में रहें। इतिहासकार बताते हैं कि शास्त्री जी सदमे में आ गए और वो फिर हिम्मत नहीं जुटा पाए। फिर उसी साल 1964 में जब नवंबर के 14 तारीख को पंडित जवाहरलाल नेहरू की जन्म तारीख थी, 75वीं वर्षगांठ थी, तो इंदिरा गांधी का ये फैसला हुआ। इंदिरा शास्त्री सरकार में एक सामान्य मंत्री बनाई गई थी, लेकिन इंदिरा का फरमान हुआ इसे Nehru Memorial बना दिया जाए। फिर उस दीवार के बाहरी क्षेत्र पे Nehru Memorial अंकित किया गया। लेकिन 15 अगस्त 2023 को इसी Nehru Memorial को प्रधानमंत्री मेमोरियल के नाम से दर्ज कर दिया गया। दरअसल इसकी घोषणा तो पहले ही कर दी गई थी, लेकिन 14 अगस्त की रात को जो ही ये तारीख तय की गई और इस पे प्रधानमंत्री मेमोरियल अंकित किया गया, congress बौखला गई। बस सिर्फ कार्यकारी दरवाजे पर ही तो सिर्फ प्रधानमंत्री मेमोरियल लिखा जाना था। अंदर जहां सिर्फ नेहरू की यादें थी, वहां प्रधानमंत्री narendra modi ने भारत के अब तक के सभी प्रधानमंत्रियों की यादें समाहित कर दी। मोम की बनी तमाम प्रधानमंत्रियों की मूर्ति है, जहां बगल में आप खड़े होकर बैठकर तस्वीरें खिंचा सकते हैं और इस आपके लिए वो यादगार आप उस इतिहास में समा सकते हैं कि पंडित नेहरू के साथ, लाल बहादुर शास्त्री जी के साथ, इंदिरा जी के साथ, मोरारजी देसाई जी के साथ, चरण सिंह के साथ, या फिर विश्वनाथ प्रताप सिंह, नरसिंह राव, अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह तो अभी जिंदा हैं, मनमोहन सिंह के साथ और वर्तमान प्रधानमंत्री narendra modi के साथ अपनी तस्वीरें खिंचा सकते हैं। लोग वहां जा रहे हैं बड़े पैमाने पर पर्यटक बनकर के और भूतपूर्व प्रधानमंत्रियों के साथ-साथ वर्तमान प्रधानमंत्रियों के साथ अपनी तस्वीरें साझा करते हैं। ये कितना अच्छा लगता है कि भारत के तमाम प्रधानमंत्री की यादें उस मेमोरियल में है। लेकिन congress तिलमिला गई। rahul gandhi से पूछा गया कि अब ये priminister Memorial हो गया है। तिलमिलाते हुए rahul gandhi ने कहा कि नेहरू की यादें नहीं मिटाई जा सकती। उन्होंने इलाहाबाद के आनंद भवन समेत 300 करोड़ की संपत्ति देश के नाम कर दी। दरअसल congress यही ढकोसलापन से देश को गुमराह करती रही। बचपन में हम सबको भी लगता था कि नेहरू ने तो अपना घर तक इस देश को दे दिया, लेकिन उसके कीमत में क्या-क्या पाया गया, वो नेहरू का आनंद भवन भी यदि देश को दिया गया तो एक मेमोरियल के रूप में है, नेहरू के महिमा मंडन करने के लिए है, देश की कोई, कोई, कोई काम की नहीं। लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री बने, स्वयं भारत रत्न अपने सत्ता के काल में ही ले लिया। उनकी बिटिया ने भी यही काम किया, पिता की तरह ही अपने सत्ता के दौर में ही भारत रत्न पा लिया। क्या इन सबको भरोसा नहीं था कि इनके जाने के बाद भारत उन्हें उस रूप में सम्मानित करेगा? इस देश में कभी ऐसा नहीं हुआ कि स्वयं कोई प्रधानमंत्री भारत रत्न पा लेता हो। प्रधानमंत्री तो छोड़िए, नेहरू के काल से लेकर के इंदिरा काल या बाद के काल तक भी सरदार पटेल को वो सम्मान नहीं मिल पाया।
लगभग 35 साल बाद, आज़ादी के 35 साल बाद सरदार पटेल को यह सम्मान दिया गया और बाबा साहब अंबेडकर को भी यह सम्मान ना नेहरू ने दिलाया, ना उनकी बेटी ने दिलाया, ना बाद के लंबे समय के दौर में। तो सवाल यह है कि क्या यह देश सिर्फ और सिर्फ नेहरू की संपत्ति बनकर रह गई? ये सिर्फ परिवार की विरासत है? अब जो ही इस मेमोरियल पर congress अपना मुंह खोलती है, मुंह काला कर लेती है। तो क्या जानबूझ करके प्रधानमंत्री narendra modi ये चाहते हैं कि congress इस विमर्श में सामने आए और उनके अखाड़े में आकर खुद ही पस्त हो जाए? ऐसा क्या है कि इस देश को सिर्फ गांधी और नेहरू की प्रॉपर्टी बना दी गई और गांधी के नाम पर नेहरू को सिर्फ और सिर्फ सम्मानित किया गया? इस देश में ज्यादातर संस्थानें, स्टेडियम, अस्पताल से लेकर सड़कों के नाम नेहरू और इंदिरा के नाम पर हैं। तो फिर एक मेमोरियल जिसमें नेहरू का भी नाम अंकित है, वो, वो किसी पंडित जवाहरलाल नेहरू का घर नहीं था, वो भारत के प्रधानमंत्री का निवास था। तो फिर इसकी पीड़ा क्यों congress को हो रही है और congress क्यों तिलमिला गई? दरअसल 16 जून 2023 को ही Nehru Memorial का नाम बदल दिया गया था, बस आधिकारिक रूप से इसकी घोषणा नहीं हुई थी। तमाम प्रधानमंत्रियों, उनकी यादें Nehru Memorial के बदले अब उस priminister Memorial में है और देश का हर नागरिक वहां जाकर के अपने आजाद भारत के प्रधानमंत्रियों से रूबरू हो सकता है। तो इतनी परि-, बेहतरीन परियोजना, इतनी बेहतरीन योजना congress को क्यों नहीं सुहा रही? congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से लेकर congress के तमाम प्रवक्ता बौखलाने लगे। उनके Twitter हैंडल पे जाइए तो ऐसा लगेगा कि उन्हें लगता है कि कहां उनके अंतरात्मा पर चोट लग गई और ऐसा लग रहा है कि congress से उनका वो पूरी विरासत छीन ली गई। दरअसल congress इस देश को उस परिवार की विरासत समझती है। उस परिवार ऐसा लगता है कि ये रियासत, ये देश एक रियासत है और वो सिर्फ नेहरू परिवार की है। जिस कदर congress इसमें अपना मुंह खोल रही है वो उतनी ही प्रताड़ित हो रही है। 1948 में यह नेहरू के नाम हुआ, 1964 में Nehru Memorial रहा, लेकिन 2023 तक ये Nehru Memorial के नाम से ही जाना गया। अब देश इसे priminister Memorial के रूप में जान रहा है। बेहतरीन बात यह है कि इस पूरी प्रक्रिया में यह देखा जा रहा है कि हर किसी congress को हमेशा लगता है कि उसकी जमीन उखाड़ी जा रही है।
इंडिया गेट पर जॉर्ज पंचम की मूर्ति हुआ करती थी। तब भी जब इंदिरा गांधी इस देश पे सत्ता पर काबिज थी। रसिया ने इस पर भी कमेंट्स किया था कि क्यों अब तक अंग्रेजों के शरण से भारत मुक्त नहीं हो पा रहा। एकाएक भीड़ ने जॉर्ज पंचम की मूर्ति तोड़कर गिरा दी, तब से इंडिया गेट पर वो खाली पड़ा हुआ था। अब वहां नेताजी की मूर्ति है और देश उसे दर्शन करने जाता। आजाद भारत के रक्षकों की, उनके सेना नायकों की, शहीदों के लिए कोई स्मारक नहीं था। इंडिया गेट पर आज वो भी है। तो फिर ये समझना, इसका जवाब congress को देना भारी पड़ रहा है कि दरअसल देश के वीर सपूतों का, देश के शहीदों का सम्मान congress ने कभी क्यों नहीं किया? सिर्फ नेहरू के सम्मान की सीमा तक ही congress क्यों बंधी रही, इंदिरा के सम्मान की सीमा तक ही क्यों बंधी रही? इसीलिए जब कभी भी congress नेहरू पर अपनी आंसू बहाती है तो फिर सवाल उठने लगते हैं कि बाकियों के योगदान का क्या। आजाद भारत में कभी चंद्रशेखर आजाद का सम्मान नहीं हुआ। चंद्रशेखर आजाद की मां गुमनामी के मौत में मरी और कहते हैं कि उन उन्नीस सौ इक्यानवे में उनकी विधवा मां जगरानी देवी लकड़ी के चुनते हुए वहीं पर उनकी मौत हो गई। जिस चंद्रशेखर आजाद के चारों तरफ मूर्तियां हैं, उनकी मां की ऐसी दुर्गति हुई। इस देश में चाहे वो खुदीराम बोस हों, चंद्रशेखर आजाद हों, भगत सिंह हों, वीर सावरकर हों, जिनका योगदान नेहरू से कई गुना ज्यादा रहा, गुमनामी में उनकी मौत हुई। तो जब कभी भी एक Nehru Memorial के लिए congress फरफराती है तो देश को ये जानने का अवसर मिल जाता है कि नेहरू का चरित्र क्या था और फिर उन्हें मिला क्या। एक आनंद भवन की कुर्बानी देकर के नेहरू ने इस देश से और नेहरू के परिवार ने इस देश से क्या-क्या हासिल किया। इसीलिए जब प्रधानमंत्री narendra modi ने लाल किले की प्राचीर से परिवारवाद, भ्रष्टाचार और तुष्टीकरण पर चोट मारा तो congress को लगा कि चोट उसे ही मारा जा रहा है। दरअसल हर सुधार, हर बेहतरी की तरफ जब देश निकलता है तो congress को क्यों लगता है कि ये चोट उसे लग रहा है? ये बात जेपी नड्डा कहते हैं, भाजपा अध्यक्ष। तो फिर Nehru Memorial से जब priminister मेमोरियल बना तो देश को बहुत भाया, congress को क्यों नहीं सुहाया? अब देश के लिए यही यक्ष प्रश्न है। बहुत बहुत धन्यवाद।